ब्यूटी पार्लर का जिक्र होते ही खूबसूरत महिलाओं के चेहरे जहन में आना आम बात है लेकिन इन दिनों जैसल मेर में चल रहे क्यामल फेस्टिवल में उंटों की ऐसी सजावट की गई है मानो ये अभी अभी ब्यूटी पार्लर से निकल कर आए हो डेजर्ट फेस्टिवल खास तोर पर उंटों के लिए ही जाना जाता है देश विदेश से इन दिनों यहां आने वाले सैलानियों का ताता लगा हुआ है हर कोई इस रंग बिरंगे फेस्टिवल का पूरा लुट उठाने में जुटा है जिस तरह ब्यूटी पार्लर में दुलहनों का सोला शरंगार किया जाता है ठीक उसी तरज पर उंटों के मालिक इनकी सजावट करते हैं कैमल फेस्टिवल में एक से बढ़कर एक उट अट खेलियां करते नजर आ रहे हैं सजे धजे उटों को अपने कैमरे में क्यात करने के लिए विदेशी सैलानी काफी उतसाहित नजर आते हैं बात करेंगे दुलहन की तरह ये उट सजेवे हैं इतना 16 सिंगार थे दुलन का होता है उट का भी 16 सिंगार किया हुआ है अदब नजर आ है आप देख सकते हैं देशी विदेशी चालानी आज उटों के कारें आपके बजा ले रहे हैं राजस्थान के जैसलमीर, बाडमीर, जिलों के ग्रामीर इलाकों में शादी विवा समारो रैलियो में ले जाने से पहले उटो का बकायदा मेकप किया जाता है, इनकी हेर कटिंग होती है, फिर इनका श्रंगार कर बकायदा इन्हें गहने भी पहनाए जाते है संख्या में उटो का शंगार करने के साथ-साथ उन्हें बहतर लुक देते हुए ब्यूटिफुल लुक देने पर उट मालिकों का खासा जोर रहता है हर साल इस फेस्टिवल में उटो की सजवट का कॉम्परिशन भी किया जाता है और जो उट इन्में विजय होता है उसके मालिक को इनाम जीतने का मौक भी मिलता है पूरा पूरा जो है थिल आयोजन का मज़ा ले रहे हैं हर पकार का रोमांज का मज़ा ले रहे हैं ये देशी वी देशी शेलानी भरपूर मज़ा ले रहे हैं इतने तदात में लोग उम्रेव हैं कहा जाए कि पूरा ग्राउंड जो है पूरा ठसा ठस बरावा है आज के उटों के रोमांज का उटों के प्रोग्राम का लोग भरपूर बजा ले रहे हैं विमल भाडिया जैसल बेर रादस्तान तक के लिए